सो यार हे व्हाट्सअप गाइस, मेरे पास काफी सारी रिक्वेस्ट आई थी कि भैया अगर हमें आज से आर्केड के अंदर पार्टिसिपेट करना है एंड हमें स्वैग को क्लेम करना है तो हम क्या प्रोसीजर फॉलो करें, अभी एंट्री कैसे करें, क्या हमें कोई फॉर्म फिल करना रहेगा, और अगर चलो मान लो हमने एंट्री कर भी ली आर्केड के अंदर तो क्या हम स्वैग को क्लेम करने के लिए पॉइंट्स कहाँ से लेके आएंगे। क्योंकि यार इस बार के स्वैग्स की बात करें तो मैं आपको इनके पेज पे लेके चलता हूँ। सो ये आप पेज देख सकते हो, काफी अमेजिंग स्वैग्स आ रहे हैं इस बार और बहुत अच्छे अच्छे स्वैग्स इस बार लास्ट टाइम के मुकाबले बहुत अच्छे हैं एंड क्वालिटी भी I think so अच्छी ही रहने वाली है। अब बात करते हैं अगर आपको आज अभी से स्टार्ट करना है या अगर आप आगे देख रहे हो और आपको उस वक्त से स्टार्ट करना है सो क्या प्रोसेस रहेगी। तो पहले पार्ट में हम बात करने वाली कि कैसे आज के टाइम पे, अभी के टाइम पे आप एंटर करोगे इस पर्टिकुलर इवेंट के अंदर और कैसे आप स्टार्ट करने वाले हो। सेकेंड वाली बताऊंगा कि कैसे आप एक्स्ट्रा पॉइंट्स क्लेम कर सकते हो, अर्न कर सकते हो एक्स्ट्रा पॉइंट, जिसके थ्रू आप जो है एलिजिबल हो पाओगे स्वैग्स के लिए। सो, ये आप आज देख रहे हो या इन फ्यूचर कभी भी देखोगे जब कोई आर्केड इवेंट चल रहा होगा तो ये वीडियो बिल्कुल आपके लिए परफेक्ट होने वाली है। बिगिनर टू जितनी भी अभी तक चीजें हुई है वो सारी चीजें हम आपको समझाएंगे, ठीक है। मतलब आपको बिगिनर टू एडवांस बना देंगे सबके, जितना अभी जितना मेरे साथ लोगों ने करा है। अब चलो अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर वीडियो का टॉपिक अच्छा लगे एंड वीडियो का कंटेंट अच्छा लगे तो यार लाइक करना, शेयर कर देना अपने कॉलेज ग्रुप्स में जिनको भी इन सारे इवेंट्स में पार्टिसिपेट करना है। साथ ही साथ कमेंट जरूर करके जाना, क्योंकि आपकी कमेंट से मुझे काफी ज्यादा मोटिवेशन मिलती है एंड मुझे काफी ज्यादा अच्छा लगता है कि आप जब कमेंट करते हो एंड आपको चीजें अच्छी लगती है तो। तो चलो अब अपनी वही और पुरानी वाली लाइन, चैनल पे नए हो चैनल सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि हम आप लोगों के लिए ऐसी ही वीडियोस लेके आते रहते हैं जिसके थ्रू आप एलिजिबल हो पाते हो काफी सही नॉलेज, गुडीज एंड स्वैग्स को अर्न करने की। चलो हम आ चुके अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पे। सबसे पहला काम हमें क्या करना है, आपको सबसे पहला काम जो करना है वो आओ अपने इधर जीमेल इधर टाइप करो एंड एंटर दबाओ एंड एक अकाउंट को आपको क्रिएट करना है, ठीक है। एक फ्रेश अकाउंट क्रिएट करना है जिसके ऊपर ऑलरेडी कोई बैच नहीं हो, पुराने बैचेस को मत लेना गाइस प्लीज। ये चीज समझो कि अगर आपको आज से स्टार्ट करना है तो आपको पॉइंट्स कलेक्ट करने पड़ेंगे, जिसके लिए आपको बिल्कुल फ्रेश आईडी चाहिए। अगर पुराने टाइम से ही कोई बैचेस पड़े होंगे तो वो इसके अंदर काउंट नहीं होने वाले, ठीक है। इसलिए बोल रहा हूँ सबसे पहला काम आपको एक फ्रेश जीमेल आईडी को क्रिएट करना है। अब मैं ये सपोज करके चल रहा हूँ कि आपने जीमेल आईडी क्रिएट कर ली है, ठीक है। सो सेकंड चीज आपको क्या करनी है, सेकंड चीज आपको आना है आर्केड की इस ऑफिशियल पेज पे। अब आर्केड्स की इस ऑफिशियल पेज की लिंक जो है आपको मेरे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो आपको कहीं पे भी ढूंढने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। सबसे पहले आके आपको यहाँ पे क्या करना है, इधर अपने उस इधर अपने ईमेल को डालना है एंड सब्सक्राइब पे क्लिक कर देना है। आप कौन सा वाला ईमेल डालना है, जो आपने अभी लेटेस्ट में फ्रेश ईमेल क्रिएट करा होगा, ठीक है। इससे आप आर्केड के अंदर आ जाओगे। अब बात आती है वो फैसिलिटेटर प्रोग्राम का क्या, उसमें तो लोगों ने फॉर्म फिल करे थे, तो यार फैसिलिटेटर प्रोग्राम दो महीने ही चला था एंड ये आर्केड का सब पार्ट होता है। इसमें आपके पास मौका रहता है कि आप ज्यादा पॉइंट्स अर्न कर सकते हो एंड अगर आपका फैसिलिटेटर छूट गया है तो ऐसा नहीं है कि आप नॉर्मल आर्केड में पार्टिसिपेट करके स्वैग्स नहीं ले सकते।
दूसरा डाउट आपके मन में ये होता होगा कि यार भैया अगर हमने आर्केड के फैसिलिटी में पार्ट नहीं करा तो क्या हम swags के लिए एलिजिबल होंगे या नहीं होंगे अगर हम नॉर्मल आर्केड करेंगे? तो ऐसा कुछ नहीं है, अगर आप आर्केड के फैसिलिटर में नहीं कर पाए हो एंड बाद में कर रहे हो, अभी से कर रहे हो स्टार्ट, तो भी आपको जो है swags मिलेंगे, आपको मेल्स आएंगे। बट कुछ बेसिक सेटिंग्स भी हमको करनी पड़ेगी जिसके थ्रू आप जो रेडी हो पाओ सारी चीज़ों के लिए, ठीक है। तो यार यहाँ पे आकर आपको सब्सक्राइब कर देना है। सब्सक्राइब करने के बाद अब अगला काम क्या होगा, अगला काम जो है आपको जाना है, चेक करना है अपने ईमेल के स्पैम में, प्रमोशन में, किसी ना किसी जगह पे आपको आर्केड इनसाइट सॉरी आर्केड की तरफ से एक मेल आया होगा, ठीक है। नहीं आएगा तो don't worry, 15 20 30 minute बाद फिर से सब्सक्राइब पे क्लिक करना, क्योंकि कभी कभार ऐसा होता है कि एक बार में चीजें नहीं आती है, ठीक है। ये होने के बाद आपका नेक्स्ट प्रोसेस क्या रहेगा, आपको साइन इन करना है CloudSkill Boost की इस वेबसाइट पे। अब ये सारी चीजों का ना आप बुकमार्क करके रख लेना ताकि आपको बार बार चीजें ढूंढने की जरूरत ना हो। बुकमार्क मतलब कैसे कर लेना, आप अपने किसी भी डेस्कटॉप पे ये सेटिंग करके रख लेना। जैसे मैंने आर्केड के क्लाउड स्किल को यहाँ पे लगा दिया, न्यू आर्केड को यहाँ पे लगा दिया, इससे क्या होता है सारी चीजें प्रॉपरली लाइन पे अरेंज रहती है, ठीक है। सो ये चीज कर लेना, ये वाली वेबसाइट पे आ जाना, इसकी भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। सबसे पहले आपको यहाँ पे आके साइन इन करना है अपने उस अकाउंट से जिससे हमने अभी यहाँ पे सब्सक्राइब करा, और बिल्कुल नया अकाउंट होना चाहिए जैसा मैंने आपको बोला, ठीक है। अब ये अब ये गलती मत कर देना कि यार दोनों अकाउंट जो है अलग अलग कर दिए, कि इधर किसी और से कर दिया उधर किसी और से कर दिया, फिर तो भूल जाओ, फिर कुछ नहीं मिलना, ठीक है। यहाँ पे मान लेते हैं कि आपने साइन इन कर लिया है। साइन इन करने के बाद जो है आपको ऐसे तीन ऑप्शंस आएंगे, ठीक है। अब साइन इन करने के बाद अगर मैं आपको अपना दिखाऊं तो आपको ये सारे ऑप्शंस दिख रहे होंगे, ठीक है। आप चिंता मत करना, मेरा ऑलरेडी सेटअप अकाउंट है, इसीलिए आपका भी अभी हो जाएगा सेटअप, मैं जो जो सेटिंग्स बताऊंगा उसको करने के बाद, ठीक है। मेनली आपको आपका इधर अकाउंट दिख रहा होगा, उस पर आपको क्लिक कर देना है। सब्सक्रिप्शन वब्सक्रिप्शन आपको कुछ भी नहीं दिख रहा होगा, सिर्फ सेटिंग दिख रही होगी। सेटिंग्स पे क्लिक कर देना। सेटिंग्स पे क्लिक करने के बाद आप अपनी बेसिक से डिटेल्स जो है मेरी तरीके से कुछ इस तरीके से भर देना, ठीक है। अब आपको अपना ईमेल डालना है, कंपनी नेम आप लॉग इन विद गूगल डाल सकते हो, B Tecky डाल सकते हो, जो आपकी इच्छा हो। लैंग्वेज इंग्लिश सेलेक्ट कर लेना। Then अपने अगर फोटो डालना चाहते हो तो फोटो डाल देना। प्लेयर का नेम इधर से सिलेक्ट कर लेना, आप जो भी रखना चाहो आप रख सकते हो। इन दोनों को मेक श्योर करना आप टिक करो, ठीक है। काफी इंपॉर्टेंट है ये दोनों पॉइंट्स। इन दोनों को टिक करने के बाद अपडेट सेटिंग्स पे आपको क्लिक करना है। ये सबसे मेन प्रोसेस है जो आपको फॉलो करनी पड़ेगी, ठीक है। Then आपको क्या करना है, then again आपको आ जाना है इधर से होम पेज पे। अपडेट करने के बाद बोल रहा हूँ, ठीक है। मैं होम पेज पे आने के बाद इधर आपको प्रोफाइल का ऑप्शन दिखने लग गया होगा, प्रोफाइल पे आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। प्रोफाइल का ऑप्शन जैसे आपको दिखेगा आपको प्रोफाइल पे क्लिक कर देना है। अब प्रोफाइल के टाइम पे भी आपको एक चीज और दिखाएगा, वो इधर मुझे लिंक दिखा रहा है, आपको कुछ नहीं दिखा रहा होगा, राइट। आपको बोला होगा एक ऑप्शन कि make your profile public, right. आपको उस पे क्लिक कर देना है, मेक योर प्रोफाइल पब्लिक पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप उस पे क्लिक करोगे आपकी भी ऐसी जो लिंक है वो जनरेट हो जाएगी और आपका जो अकाउंट है वो पब्लिक हो जाएगा गूगल क्लाउड स्किल प्रोफाइल के ऊपर, ठीक है।
ये प्रोसेस भी कंप्लीट हो गई। अब आपके सामने तीन ऐसे ऑप्शंस होंगे, यहाँ पे बैचेस के ऑप्शंस पे आपको क्लिक करना है। अभी आपके बैचेस के ऑप्शंस पे बिल्कुल क्लीन होगा, कुछ भी आपको ये ऐसी चीजें नहीं दिख रही होगी क्योंकि हमने ये सब कंप्लीट करी है, ठीक है। आपने अभी स्टार्ट करा है आज से। सो अब नेक्स्ट प्रोसेस क्या रहने वाली है वो चीज मैं आपको समझाता हूँ। ये हमने पूरा अकाउंट अकाउंट सेटअप कर लिया है। अब नेक्स्ट प्रोसेस क्या रहने वाली है, तो ये हमने अकाउंट सेटअप करने के बाद हमें चलना है आर्केड के इस पेज पे अगेन, देन नीचे स्क्रोल करना है। नीचे स्क्रोल करने के बाद जो है आपको यहाँ पे गेम्स दिख रहे होंगे, राइट। ये जो है ये सारे गेम्स दिख रहे होंगे। अब भैया इसमें एनरोल करने के लिए आपको क्या करना है, नॉर्मली इधर स्टार्ट पे क्लिक कर देना है। स्टार्ट पे जैसे ही क्लिक करोगे आपका जो CloudSkill Boost खुल जाएगा, ठीक है, ऐसा कुछ। अब मैं ऑलरेडी कंप्लीट कर चुका हूँ, बट आप कैसे कंप्लीट करोगे, सो इधर आपको एनरोल नाउ का ऑप्शन दिख रहा होगा, ठीक है। यहाँ पे कहीं पे ब्लू कलर का एनरोल नाउ का ऑप्शन दिख रहा होगा, उस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करोगे आप इस पर्टिकुलर इवेंट के अंदर एनरोल हो जाओगे। अब इसको कंप्लीट करना है। कंप्लीट कहाँ से करेंगे भैया, ऑलरेडी इन सब के सॉल्यूशंस मेरे चैनल पर अवेलेबल है, तो उसके लिए आपको चिंता नहीं करनी। मैं आपको शो कर देता हूँ एक बार ताकि आपको ईजी हो जाए, ठीक है। इन सब की मैं लिंक आपको दे दूंगा ताकि आपको प्रॉब्लम ना आए कुछ भी करने के लिए, ठीक है। नीचे स्क्रॉल करते हैं, ये आप चेकआउट करो, देखो introduction to large language models, ठीक है। अब हम इधर आ जाते हैं, शायद ये रहा, ठीक है। इसी इसी का इसी का सारा सॉल्यूशन जो है उस अकेले एक वीडियो में मिल जाएगा। जैसे ही कंप्लीट करोगे आपको जो है आपकी प्रोफाइल में इधर आओगे जब, और इधर आके बैच में जब नीचे स्क्रॉल करोगे तो आपको कुछ इस टाइप का जो बैच है वो मिल जाएगा। जैसे ही आपको ये वाला बैच मिला, मींस आपने आर्केड के अंदर अपना पहला पॉइंट जो है वो कलेक्ट कर लिया है। ऐसे ही सेम इसके लिए भी करना है, इसके लिए भी करना है और नीचे के चारों बैचेस के लिए भी करना है। जब आप ये सातों के साथ कर लोगे तो आपके पास हो जाएंगे सात पॉइंट्स। अब ये सात पॉइंट से आप जो है पहले टीयर के स्वैग के लिए एलिजिबल हो जाते हो, ठीक है। आज के दिन ही आप पहले टीयर के स्वैग्स के लिए एलिजिबल हो जाते हो। बट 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 भैया हमें जो है थोड़े ऊपर वाले स्वैग्स चाहिए, थोड़ी लालच बढ़ रही है हमारी। समझाता हूँ क्या करना है। दिसंबर में भी आपको इवेंट्स देखने को मिलने वाले हैं एंड उनके पॉइंट्स भी आपको कलेक्ट करने के लिए मिलने वाले हैं। अब यार आगे पॉइंट्स कैसे कलेक्ट करना है, अगर मुझे एक्स्ट्रा पॉइंट इकट्ठे करने हैं तो भैया हम क्या करें। सो एक्स्ट्रा पॉइंट इकट्ठे करने के लिए आपको क्या करना है, आपको जो है बेसिकली इधर आ जाना है। इधर आके जो है आपको ये थर्टी स्किल्स बैच की जो लिंक है वो मेरे डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगी। गेटअप के अंदर ही आपको सारे स्किल्स बैच देखने को मिल जाएंगे। जैसे ही आप तीन स्किल बैच खत्म करोगे, यानी मान लो मान लो आपने ये तीन स्किल बैच खत्म कर दिए, ठीक है, ये तीन स्किल बैच कंप्लीट कर लिए, तो आपको जो है पहले एक पॉइंट एक्स्ट्रा मिल जाएगा। मतलब ये तीन करने के आपको एक पॉइंट एक्स्ट्रा मिल जाएंगे। और आप जब ये तीस के तीस कर दोगे तो कितने हो जाएंगे आपके पास, टोटल टेन पॉइंट्स हो जाएंगे, ठीक है। इन सब के सॉल्यूशंस भैया ऑलरेडी आपके लिए उनकी भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, जाके चेकआउट कर लेना एंड सारी डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। ऐसे कर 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 आप एक्स्ट्रा पॉइंट्स अर्न कर सकते हो। ना सिर्फ ये तीस बैच, तीन तीस स्किल बैच से भी ज्यादा बैचेस जो है आपको qwiklabs के ऑफिशियल प्रोफाइल्स पे देखने को मिल जाएंगे। आप वहां से भी चेकआउट कर सकते हो एंड वहां से भी पॉइंट्स अर्न कर सकते हो। अब मान लेते हैं कि आपने यहाँ से जो है ये सात पॉइंट्स कलेक्ट कर लिए, ये वाले।
स्किल बैच में से आपने मान लो पांच पॉइंट और एक्स्ट्रा इकट्ठे कर लिए तो टोटल सात प्लस पांच तेरह हो जाएंगे। देन उसके बाद मान लेते कि आपने दिसंबर इवेंट के भी सारे इवेंट्स कंप्लीट कर लिए, तो यार उसको भी अगर आप कंप्लीट कर लेते तो हम मान के चलते कि आपने जो है minimum fifteen to sixteen to seventeen batch इकट्ठे कर लिए, मतलब आप एडवांस लेवल के स्वैग के लिए भी एलिजिबल हो जाओगे, ठीक है। अब वो डिपेंड करता है, आप जितने ज़्यादा एफर्ट लगाओगे उतने ज़्यादा पॉइंट्स इकट्ठे कर सकते हो। मैक्स टू मैक्स आप दिसंबर तक I think so twenty to thirty points आराम से कलेक्ट कर सकते हो। बट हाँ, एफर्ट्स काफ़ी सारे लगेंगे क्योंकि काफ़ी लेट स्टार्ट कर रहे हो एंड ये हर चीज़ हर जगह पे लागू होगा, ठीक है। आप ये वीडियो अगर अगले साल देख रहे हो जब इवेंट चल रहा होगा कोई सा, तो भी ये वीडियो आपके लिए काम में आएगी एंड आप जो है ऐसे करके प्राइस अर्न कर सकते हो। सो मैंने आपको A to Z detail video बना के दिखा दी है एंड क्या क्या प्रोसेस रहने वाली है। अब बात करते हैं प्राइस कब रिडीम कर पाएंगे इस वाली के लिए, तो इस वाले के लिए दिसंबर में कर पाओगे। नेक्स्ट वाला जब आएगा तो उसके लिए आप हमारे लेटेस्ट वीडियो को चेकआउट जरूर कर लेना। वीडियो को एंड करने से पहले एक अच्छे इवेंट के बारे में बता देता हूँ जिससे आपको स्वैग्स मिलने के और ज़्यादा चांसेस हैं। सो यार ETH हैकेथॉन चल रहा है जिसके अंदर आपको swags मिल रहे हैं, ना सिर्फ एक दस लोगों को ऑनलाइन इवेंट में swags मिल रहे हैं एंड अगर ऑफलाइन जाते हो तो swags मिलने की गारंटी है। क्या ये इवेंट है, कैसे रजिस्ट्रेशन करना है, डिटेल वीडियो ऑलरेडी चैनल पर अवेलेबल है, जाके चेकआउट कर लेना। अब तक क्या क्या प्राइस रिवील हुए उसके बारे में जानना चाहते हो तो ऑलरेडी वीडियोस हमें चैनल पर अवेलेबल है, उन प्लेलिस्ट की लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में आपको प्रोवाइड कर दूंगा। सो यार ये एक फुल पैक्ड वीडियो थी आप लोगों के लिए, आई होप आपको अच्छी लगी होगी। यार काफी ज्यादा एफर्ट्स लगते हैं ये पूरा टॉपिक कवर करने में, काफी ज्यादा दिमाग लगता है कि कैसे आप लोगों को एकदम स्क्रैच से समझाई जाए सारी चीजें। सो आई होप आपको काफी इजी वे में समझ में आया होगा। अगर आया हो तो मेक श्योर करें लाइक करें, सब्सक्राइब करें चैनल को एंड swags के लिए आपको ऐसी आगे वीडियोस मिलती रहेगी, फ्री नॉलेज के लिए आपको आगे वीडियोस मिलती रहेगी, तो सब्सक्राइब करो। मिलता है अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।